नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे लुशन क्लासेश चानल में मेरा नाम है नितिन कुमार आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अगस्त मंत का करेंट अफेर जो कि मतली करेंट अफेर है इसमें हमने बात करेंगे टॉप मोस्ट MCQ के लिए जो कि आपके कोई को भी कंपटेटory exam, को भी government exam दे रहे हो उन सब के लिए best होगा मैंने इस तरह से सेट रखे question की आपके exam में आने वाले exam में हमारे यह जो आप presentation है इसे जरूर question आएगा ही आएगा क्योंकि मैंने top most selective जो question है मैंने इसमें कर रख रहा हूं इस वीडियो को लाज तक देखिए जो हमारा पहला कोशन है दोस्तों यह है कि लोकमान तिलक नेशनल अवर्ड जो है 2021 का इस साल किसको दिया गया है तो देखे इस साल आपको मिला है सिरस पुनावाला को आपको पता होगा सिरस पुनावाला कौन है यह वही सक्स है जो सिरस इंस्टिट के चेर्मेन है और तिलक के द्वारा जो कि प्रेश्डेंट है लोकमान तिलक थ्रस्ट गए और इन्हों इन्होंने यह अवर्ड शिरस पुनावाला को दिया है बात करें लोकमान तिलक नशनल अवर्ड के बारे में तो यह से स्टार्ट किया गया था 1983 में यह हर साल एक अगस्त को दी जाती है for the celebrating of death anniversary of लोकमान तिलब ठीक है यहाँ पर बहुत सारे सक्स को मिला है बहुत महान सक्स जो सक्स हैं उनको मिला है जैसे इंडरा गांदी हो गई है टॉक्टर मन महान सिंग हो गई है अर्टल बिहारी बाचपाई हो गई है पर्णो मुखर जी एनर रायन मुर्थी और बहुत सारे लोगों को यहाँ पर इस अवर्ट से समानित किया जा चुका है तो ठीक है तो यह भी एक important question है याद रखिएगा चलिए फिन next question के करब भारत की वो कौन सी पहली महिला है दोस्तों जिसको यहाँ पर olympic में दो medal जीती है तो देखिए वो है पीवी सिंदू so option c is the correct answer पीवी सिंदू जो है पहली महिला है जो कि इन्हें दो बार olympic में medal मिल चुका है बात करें एक बार Rio olympic में मिला 2016 में यहाँ पर silver medal ने इन्होंने जीत के लाए भारत के लिए और दूसरी बार यहाँ पर Tokyo Summer Tokyo olympic 2020 में होगा था जो कि pandemic के करने यह 21 में होगा था तो इसमें यह bronze medal जीती थी ठीक है पीवे स्विंदी बिलोंग करती है है थराबार से बात करें इन्होंने ना ही क्यों olympic medal जीता है बलकि और भी बहुत सारे अवर्ड जीता है जैसे कि Padma Bhushan Award जो कि 2020 में जीता है यहाँ पर इन्हें पदमा स्री से भी समानित किया जा चुका है 2015 में राजीव गांदी खेदर रतन अवर्ड जो कि 2016 में से समानित किया गया और अर्जुना अवर्ड 2013 में से समानित किया जा चुका है ठीक है आप लोग नहीं जानता होंगे यह tennis की player है चलिए लेक्स्ट कोशन हैं दोस्तों कि world breastfeeding week किस मंत को यहां पर अबजर किया जाता है देखिए world breastfeeding week यह अबजर किया जाता है अगस्त है एक अगस्त से लिएक सरा अगस्त में यह celebrate किया जाता है यह किया जाता है world alliance for breastfeeding action के दवारा ठीक है इन्होंने ही इसकी सुभाद की थी 14 February 1999 क बाई अनवर फैजल के दुबरा ठीक है इसकी हेड़क्वाटर आपको पेनाम मलिश्या में देखनों को मिलेगी इस साल की इसकी थीम रही प्रोटेक्ट ब्रेश्ट फीडिंग एस सेट रिस्पॉंसिबिटी चलिए नेक्स बात करते है नेक्स्ट कोचन है कि भारत सरकार ने किस इंटरनेशनल ऐजेंसी से 250 मिलिएंस डॉलर का यहां पर लोन का एग्रीमेंट के है देखिए वह है वोल्ड बैंक के लिए वर्ट बैंक से यहां पर भारत ने टू फिप्टी मिलिएंस डॉलर का यह पर लोन लिया है ताकि जो डैम है 120 दैम भारत के अलगलों के राजि और लिया गया इसका लोड चलिए यह भी क्लियर हो गया यह भी इंपोर्टेंट है निफ्ट बात करें कि किस राज सरकार ने एक भुकांप अलट एप जो है लॉंच किया है देखिए उत्राखंड की सरकार ने यहाँ पर लॉंच किया है तो अप्शन बी इदर कोरेक्ट एंस पहले ही यह वार्निंग मैसेज भेज देगा अर्थक्वे काने से पहले और उसे ट्रैक किया जाएगा लोकेशन लोग जो है उससे ट्रैक कर सकते हैं और उससे बच सकते हैं तो यह कुछ है दोस्तों याद रखिएगा नेक्ष्ट बात करेंगा दोस्तों कि वह थर्ड यह थर्ड इंडियन रही बॉक्सर जोकि विरेंदा सुख के बाद और मेरी खॉब बर्यांज जीता है और समर औलोंपिक में 2018 में इन्हों ने अवर्ड जीता था वोमेल्स वर्ल बॉक्सिंग चैंपियंशिप में और 2019 में भी यहां पर ब्रॉंच मेरे जीता है ठीक है यह बात करें तो यह फिर्ष्ट फिमेल एथलिष्ट भी है और सेकेंड बॉक्सर है असाम की जो कि भारत को रिपरजेंट करते हैं छब करेंगे अलब digging एपठ자가 फिजया वर्मभी सेकेंद घिक सेकेंगों था गारे सबाऊंपिक में चली है और धुर्जव NICK क् वकाने है कि कि सी और फिमेल imm उफिसर नहीं यहां पर पहली बार फिमेल एफिसर को यहां पर में बात कराया तो क्हांबात केंगे 17 तो किस organization नहीं कि आपको बताना है तो देखी इसका सही answer हो जाएगा Indo-Tibet border police Indo-Tibetian border police ने यहाँ पर बात करे तो यह organization जो है यहाँ पर पहली बार female candidate को यहाँ पर recruit किया है और इसकी training बात करे तो इसकी training दे गई है Indo-Tibetian border police officer training academy जो की मसूरी में है ठीक है यह 8 August 2021 को यह commission हुआ था पहली बार two women officer को यहाँ पर combat के मतलब दो महलाओ को यहाँ पर लिया गया ठीक है याद रखेगा Indo-Tibetian border police यहाँ पर बात करे तो एक तरह का पैट्रोलिंग करता है यह चाइना border के पास चाइना तीबत border के पास ठीक है उस रीजन में जगी पैट्रोलिंग करते हैं यह लोग और इसकी सुरात हुई थी 24 October 1962 में under the CRPF Act तो यह चीज इंपोर्टेंट कुछ पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है चलिए नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट है कि National Traders Day जो है भारत उसको किट्स डेट को celebrate करता है अपका 9 अगस्ट को जानी 9 अगस्ट को इसको celebrate किया राता है National Traders Day यह साल किया हुँ था कि बात करेंगे जो foundation day था भारते उधियोग वैपार मंडल के द्वारा उसमें UN Minister जो थे UN Minister of Commerce Industry जो Puse Google था यह इसको address किये थी इस occasion के दिन और यहाँ पे इन्होंने बताया बोला कि जो आतने भारत campaign है जो गवर्मेंट का है इसको contribute किया जा ट्रेडर्स के द्वारा क्योंकि लोगों में जो है awareness जगे और जो लोग नौकरी के पीछे भाग रहे हैं वो नौकरी की पीछे ना भाग के वो खुद का अपना एक start-up करे ठीक है कुछ उधियोग लगा है छोटा मोटा कोई भी start-up करे तो यह कुछ था दोस्तों चले नेक्स बात करते हैं नेक्स है कि International Day of Indigenous People 2021 इसका theme क्या रहा है तो इस साल की इसकी theme क्या रही है तो leaving no one behind indigenous peoples and the call for new social contact इसकी इस साल की theme रही है so option say the correct answer indigenous people कहने का मतलब है कि आदिवासियों के लिए यहाँ पर जितनी भी दुनिया आम बात कर रहे कि total जो 19 country है उनके लिए celebrate किया जाता है ठीक है और बात कर कि इनकी जो वर्ल्ड में population है वो है 6.2% ग्लोबली population इन्डिजीनियस पिपुल का तो यह चीज़ है 9 अगस्त को इनके लिए यह जो day है celebrate किया आता है और इस साल की theme मैंने भी बताया आपको चलिए फिर next question तरफ move on करते है तो next question है कि कौन से नेशनल पार्क में आपका असियाटिक लॉयन्स की आखरी population बची हुई है ठीक है तो इसका answer हो जाएगा आपका गिर नेशनल पार्क में गिर नेशनल पार्क में आपको असियाटिक लॉयन्स देखने को मिलेगा और अक्रीबन बात किया जा रहा है ये नेशनल पार्क गुजरात में पहला बात को आपको देखने को मिलेगा और ये नेशनल पार्क में बात किया जा रहा है कि जो असियाटिक लॉयन्स है उनकी जो population is surge मतलब कहा है मतलब बढ़ी है almost 29% ठीक है और इसका distribution एरिया जो है लॉयन्स का ये भी भड़ा है बात का तो 36% और गुर्ड नेशनल पार्क वार्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसको हम लोग सान गीर भी करते हैं इसे फोरेशन नेशनल पार्क वार्लाइफ सेंचुरी गुजरात में ताला गीर जो है ये गुजरात में लेखना पिला है इसकी सुरुवात का अब इसको मतलब इस्टाइबलिस किया गया तो 1965 में तो important है याद रखिएगा next question है दोस्तों कि August के दिन मतलब August में हम लोग World Bio Fuel Day किस डेट को celebrate करता है तो देखिए World Bio Fuels Day हम लोग 10th August को celebrate करते हैं so option A is the correct answer इस साल की इसकी theme क्या रही दोस्तों तो देखिए इस साल की इसकी theme रही आपका Bio Fuels for Sustainability and Ruler Income इसकी इस साल की theme रही काफ़ी important है इसको याद रखिएगा next question है कि किस राज में नबार्ट ने यहाँ पर संसन किया है एक loan कितने का तो 188.81 करोर रूपीज का यहाँ पर loan संसन किया है और under the Ruler Infrastructure Development Fund के दवारा है मतला RIDF के दवारा है ठीक है अब आपको पता है कि यह loan क्यों करेगा वाई संसन क्योंकि जो Ruler Infrastructure Development Fund जो है यह उनके अंदर यह loan जो है दिया गया है तो किस राज को दिया गया है तो यह हैपका गोवा So option A the correct answer वहाँ के जो development है construction है जो भी road हो गया या पी solid waste management हो गया या plant treatment हो गया उन सब को यहाँ पर fund किया जाए और जो Ruler Erriage इसको develop किया जाए वहाँ की soil conservation को वहाँ पर बात किया जा irrigation facilities को जो भी है यह सब चीज को develop किया है उसके लिए यहाँ पर fund दिया गया है नबाट के दोड़ाँ नबाट किया है तो National Bank for Agriculture Ruler Development Bank Ruler Development है यहाँ पर और यह काम करता है अगर आपको परसु पालन के लिए अगर आप खूलना चाहते हैं कोई एक फार्म खूलना चाहते हो या फिक कोई agriculture सिक्टर में कोई फार्म मतलब खूलना चाहते हो अपने रोजिगा एक बात करें तो start-up करना चाहते हो तो अगर आपको लोन की जरूत है तो नमबाट के पास जाए यह नमबाट जो है आपको लोन देते हैं बहुत ही कम इंट्रेस्टेट है ठीक है चलिए next बात करते है next है कि यहाँ पर किस डेट को अगस्त महीं किस डेट को यहाँ पर international left-handers day celebrate कियाता है ठीक है तो यह आपका 13 अगस्त को यहाँ पर celebrate कियाता है option day is the correct answer ठीक है 13 अगस्त को जो है आपको यहाँ पर जो left-handers day होता है जो लोग चीज बात करते हैं उनके लोगों के लिए यह चीज अब्ज़र करने के लिए आप सिल्वेट किया जाता है और सार्व next है दोस्तों कि किस मनिश्ट्री ने यहाँ पर launch किया है जो ब्रैंड है सोन चिरेया for marketing औरवन चीज प्रोड़क्ट के लिए ठीक है औरवन प्रोड़क्ट के लिए जो मतलब सहरी प्रोड़क्ट है वहाँ पर सुन्चरिया नाम का एक brand जो है यहाँ पर किस ministry ने लॉंच किया है ताकि उनको promote किया जा सके तो देखिए इसको लॉंच किया है आपका ministry of housing and urban affairs ठीक है याद रखिएगा ministry of housing and urban affairs ने इस चीज को लॉंच किया है काफी important है तो यहाँ पर इसलिए एक ताकि इसका main aim रहे marketing जो आपका urban area में होता है self-help group के दौरा वो अपना product को भाई marketing कर सकते हैं वो लोगों को पास मतलब बात करें तो वैपारी को पास जाकर अपना self से बढ़ा सकते हैं और इसमें क्या है वो लोग करेंगे तो जैसे के handicraft हो गया textile हो गया toys हो गया a table item हो गया यह सब चीज वो लोग local market में वो अपना brand बना सकते हैं तो इसके लिए सरकार उनकी यह लोग सरकार जो है यहाँ पर उनकी मदद करेगी housing and urban affairs जो है history of housing affairs urban affairs has been focusing on equipying the urban's poor women with adequate opportunities जी हाँ यहाँ पर बात किया गया जो poor women है जो सहर में रहती हैं जो गरीब हैं उन लोगों को रोजगार भी मिले यहाँ पर इसलिए और sustainable micro enterprises जो होते हैं उनको भी यहाँ पर promote किया जा सके इसके दौरा यह सब चीज को focus करने के लिए यह चीज जो है mission चलाया गया है urban में तो याद रखिएगा काफी important है next question है दोस्तों यहाँ पर कि कौन सी bank जो है launch की है MSME monitoring program West Bengal में West Bengal में कौन सी bank है जो कि MSME को monitoring करने के लिए इस program को monitoring करने के लिए West Bengal में launch की है देद दिखिए यह आपका bank है आपका Indian bank ठीक है Indian bank जो है West Bengal में monitoring करेंगी कि जो loan देंगी MSME MSME का मतलब क्या होता है full form कि micro small medium enterprises यह होता है तो यह लोग क्या करेंगे कि जो loan देंगे तो जो West Bengal में जो loan देंगे प्रोपर तरीके से वाज करेंगे कि भाई को अच्छे से बढ़ रहा है कि नहीं अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं ठीक है उनका business को run करने के लिए ताकि ज्यादा effective वेक तरह यहाँ पर उसकी capability को बढ़ाया जा सके उसकी value को बढ़ाया जा सके और अच्छे से जो loan वो लिया है उस पर वो काम कर सके और भारा सरकार का यहाँ पर पैसा ना डूब और इस वाज के इस लिए यहाँ पर बात करें तो इंडियन मैंक को यहाँ पर आना पड़ा और इस चीज़ पर यहां पर्मोट किया गया आपका 100 लाग कड़ोर ठीक है मतलब 100 लाग कड़ोर रुपया यहाँ पर इंविश्ट किया जागा परद्धान मंत्री गति सकती इनिसियटीव यहाँ पर परद्धान मंत्री जब इंडिपेंडिनिस डे के दिन यहाँ इस पीज दे रहे थे तो इसकी बात कहें थे और यह कि वह लोगों को रोजगार करेगा यह कैसे क्रेट करेगा यहाँ पर बात करेगा कि भाई जिसको आपको अपना स्टार्टप करना है कोई मैं ही हूँ अगर मुझे स्टार्टप करना मान के चलो मुझे चिनी मिल खोलना है ठीक है सुगर मिल खोलना है तो सुगर मिल के लिए मैं सरकार से लोन लूँगा तो सरकार की जो ये प्रधान मंत्री गति सक्ती योजना है इसके तअब में जिए लोन मिलेगा और जो मुझे लोन मिलेगा तो वहां के लिए मैं वरकर रखूंगा वहां पे मैं सुपरवाइजर्श रखूंगा उन सबको एक रोजगार दूँगा तो इसलिए यहां पर रोजगार क्रियट होगा इससे तो इसवाज़े से यह मदद क कर रहा है ठीक है तो कौन सा मिसायल को उसका नाम बताना है कि वो डिब्लॉप किया है हाईस्ट रेंज है उसका मतलब 2021 में सबसे हाईस्ट रेंज है अब तक का तो उसका नाम है साहिन 3 आप देख सकते हैं अभी डिब्लॉप्मेंट में यह ठीक है यहां पर बात करें तो इसकी रेंज है तकरीवन 2750 किलोमेटर ठीक है 2750 किलोमेटर इसकी रेंज है तकरीवन याद रहिएगा यह काफी इंप्रेंट है आपके लिए चलिए नेश्ट बात करते हैं दोस्तों नेश्ट कोशन करते हैं नेश्ट है कि किस बैंक ने यहां पर लॉंच किया है फार्मर रेजिस्टेशन एन यूनिफाइड बेनेफिसरी इन्फोर्मेशन सिस्टम पोर्टल किस बैंक ने लॉंच किया है ठीक है किस बैंक ने यहां पर फू है उनको बहुत असानी से यहां पर बात करें तो उनको detail मिले ठीक है लैंड के बारे में कि उनका country में कहां कहां लैंड जो है वो cultivate कर सकते हैं और उतने को मतलब लैंड की क्या कीमत चल रही है यह सब चीज उनको पता चले यह सब चीज तो चले नेक्स बात करते हैं next question दोस्तो कि किस राज में यहां पर वांग चुआ फेश्टीबल जो है celebrate किया जाता है तो किस राज में शलिवेट करता है तो देखिए यह आसा में celebrate किया था ठीक है आसा में कौन सी tribes celebrate करती है तो दीवा tribesmen यहाँ पर celebrate करते हैं क्यों celebrate करते हैं ताकि जब अच्छी harvest होती है अच्छी जब harvesting होती है न दोस्तो तो उसकी खुसी में ये लोग जो है celebrate करते हैं वांग्चुआ festival important है काफी important है यह तो almost मुझे लग रहा है कि यहां में पूछी ना दे इसलिए थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा दोस्तो ठीक है यहाँ पे तीवा tribes को हम लोग कभी-कभी लालूंग भी कहते हैं जो कि एक indigenous community है एक बात करें तो आदिवासियों का समूह है आसाम में और यह लोग बात करें आसाम में ही नहीं बलकि मेघालिया में भी कुछ पार्ट सब मेघालिया और नाचो परदेश में वनिपूर में भी इनका tribes जो है मिलते हैं ठीक है सेडूल tribes है यह लोग आसाम के रहने वाले और यह कल्टिवेशन सिफ्टिंग कल्टिवेशन ट्रैक्टिस करते हैं ठीक है यह दखिया है और बात करें तो वंक्चुआ जो है एक most important festival है इनके लिए ठीक है इन जो tribes है इनके लिए चलिए next बात करते हैं दोस्तों next है कि अभी हाल में यहाँ पर BRICS Agriculture Research प्लैटफॉर्म हुआ था और यहाँ पर बात किया गया है कि कौन सी कंट्री ने सिट अप किया इस चीज को ठीक है अभी न्यूज में ही आपको देखने को मिलेगा है तो किस कंट्री ने यह BRICS Agriculture Research Platform जो है सेट अप किया है तो देखिए यह कंट्री है है अमारा प्यार भारत तो ऑप्षन C is the correct answer माफ किजिए का थोड़ा सा मुरे गलास उखा रहा है इसलिए मुझे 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 अवाज ऐसी आ रही है एक नट मुझे थोड़ा टाइम दीजिए मैं इसके पानी पिके आता हूँ तो दोस्तो मैंने जैसा भी बोला कि इंडिया जो है correct answer हो जागा ठीक है इंडिया ने यहाँ पर setup किया है और इंडिया के किस minister ने setup किया यह भी important है तो देखिए union minister for agriculture and farmers welfare नरेंदर सिंग तोमर जी है यह नरेंदर सिंग तोमर जो है इंगों ने setup किया पहली बार BRICS agriculture justice platform यहाँ पर यह जो BRICS nation है आपस मिनने के see it करेगा लो और यहाँ पर जो भी agriculture के लिए यहाँ पर टेकनोलजी यूज होगी या फिर जो भी बात करेए एक साथ मिलकर यहाँ पर agriculture sector को बढ़ावा मिलेगा देगा लो यह सब चीज़ में पता आपको कौन से गंटरी है ब्राजील है रस्या इंडिया चाइना और साथ अफरीका है और यह जो मीटिंग थी आपकी 11th मीटिंग थी जो की काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों याद रखेगा 11th मीटिंग थी ठीक है यह चीज़ को आपको निट्रेशन ठीक है यह इस साल की थीम रही चलिए नेस्ट कोर्शन तरह आप मूबवान करते दोस्तों नेस्ट कोर्शन है दोस्तों कहता है कि BBV87 यह जो कोड है यह किस वैक्सीन का यह कोड है जो कि किस भारत बैयोटेक ने इसको बनाया है और किस डिजिज के लिए यह ब दोबल भी V87 यह काम करता है आपका बात करें तो चिकन गुनिया के लिए जी हाँ चिकन गुनिया आपको पता होगा मच्छर के काटनेस होता है तो यह उनके लिए डिवलॉप किया गया है वैक्सी ठीक है इसका भी ट्राइल चल रहा है कंट्री में फेस्टू और फेस्ट् और यह अक्यली के डिपाच्मेंन नीए आपरी मिसें क hatır भी इसका है और कि मल्ट्री कंट्री тरिய चल रहा ही खिरim एंपार्टिंट किर दोस्तों कि इंटरनेशनल डे अगेंस नुकलिया टेस्ट के Caleb ऐसंगॡ को सलिब्रेट करता है यह सलिब्रेट करता है overd舞त इंटरनेशनल डे अगय किरेंशनल को सिलिब्रेट करता है handful side effect होते हैं तो इसलिए वहाँ पर इस चीज को रोका जा सके, सब country अपने जो भी nuclear weapon बनाती है उसको यहाँ पर बंद करे तो यह awareness के लिए यहाँ पर United Nation के दुवारे यहाँ पर general assembly में 64 session होगा था 2009 December 2009 में उसमें यह resolution आया था और लाने वारा country था कागिस्थान ठीक है इन्होंने बताया कि यह resolution से जो भी nuclear test हो रहे हैं वो सब यहाँ पर ना हो country के लिए handful है या फिर world के लिए handful है यह सब चीज़ ठीक है चलिए next बात करते है आपको एक चीज और दोस्तों बता दूँ पहला nuclear test करने वाला country था यह United States Army ठीक है New Mexico में किया था July 16, 1945 में यह चीज आपको याद अपने है next question है दोस्तों कि Greenland जो कि Arctic Traderies से बिलोंग करता है आपको आता है किस country से बिलोंग करता है जो कि Arctic Traderies में आता है Greenland किस country से बिलोंग करता है Greenland जो है आपका country से बिलोंग करता है Denmark से So option B is the correct answer यह important question है इतले मैंने इसे डाला है तो इस चीज को याद रखेगा यहाँ पर आपको यहाँ देखने को मिलेगा Greenland यह देखो यहाँ पर Greenland है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Denmark ठीक है दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Denmark तो याद रखेगा यह इसे एक news में रखा गया है यहाँ Greenland जो है न यह आपका बात करें तो Northern Pole से काफी नजदीख है ठीक है इसलिए यहाँ पर Scientist ने इसी को discover किया है और इसको नाम दिया Northern Most Island ठीक है याद रखेगा Northern Most Island Greenland काफी बड़ा आइलेंड है Greenland और Denmark की यह Denmark से बिलोंग करता है Denmark की यह आइलेंड है तो इस ने इसको याद रखेगा दोस्तों काफी इंपोर्टेंट है तो यह इसलिए मैं बता दू कि मैंने जो भी आपको बताया है काफी इंपोर्टें-इंपोर्टेंट मैंने कोशन डिस्तस किया है और अच्छे से इसको पढ़िएगा दोस्तों आज के लिए बस दोस्तों धन्यवाद अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अबने वाट थैंकू ग्रेट थैंकू